नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा आठ में विज्ञान पढ़ेंगे। कक्षा आठ की विज्ञान में हमारा तेरहवा पाठ चल रहा था और उसमें भी मैंने आपको पेज नंबर 159 तक कंप्लीट करवा दिया था। आशा करती हूँ कि आपने इतना पाठ घर पे जरूर रिपीट किया होगा। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारा पाठ तेरह, लेकिन पेज नंबर क्या है? 160। 160 पेज नंबर से मैं आज आपको पढ़ाना स्टार्ट करूंगी। आप ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। और फिर घर पे मैंने आज जितना पढ़ाया है आपको आज उतना आपको घर पे एक बार रिपीट करना है। क्रियाकलाप 13.5। धातु के छः आठ कटोरियां या गिलास लीजिए। इन्हें एक सिरे से दूसरे सिरे तक क्रमशः जल के बढ़ते स्तर तक भरिए। अब एक पेंसिल लेकर कटोरियों पर धीरे से एक के बाद एक एक पर आघात कीजिए। आप एक सुखद ध्वनि सुनेंगे। यह आपका जल तरंग है जो चित्र बारह पॉइंट सॉरी तेरह पॉइंट सात में देखा। आपको करना क्या है कि या तो एक तरह छः सात आठ कटोरियां या तो फिर गिलास ले लेनी है। पहले नंबर में ज़्यादा पानी, फिर उससे कम, उससे कम, उससे कम करके आपको ऐसे पानी से भर देना है। और फिर पेंसिल से लेके आपको धीरे धीरे एक लाइन से ऐसे आपको बजाते जाना है। तो आप उसमें एक जल तरंग आपको सुनाई देगा, यानी एक अच्छी सी ध्वनि सुनाई देगी जो आपके मन को अच्छा लगेगा। आप इसी वृद्ध यंत्र जैसे सितार के तार को कंपित करते हैं तो वह केवल तार की ही नहीं ध्वनि ध्वनि सुनाई नहीं देती, वास्तव में संपूर्ण यंत्र कंपन करता है और उसे पूरे यंत्र के कंपन से उत्पन्न ध्वनि को हम सुनते हैं। इस प्रकार जब हम किसी मुद्रगम की झिल्ली पर आघात करते हैं तो वह केवल झिल्ली की आवाज़ नहीं सुनती बल्कि संपूर्ण यंत्र की आवाज़ सुनती है। कहने का मतलब ये है बच्चों कि जैसे हमने सितार बजाया तो हम कहते हैं हमने सितार बजाया, उसके तार को छेड़ा, इसीलिए आवाज आई। तो बच्चों ऐसा नहीं होता है, वो तार को खींचे लेकिन उसके साथ जो उसकी ध्वनि थी वो सब में सुनाई देती है। संपूर्ण तरफ से वो तार कंपन करता है तो हमें ध्वनि सुनाई देती। इस तरह से मंदगंध की झिल्ली का ही आघात नहीं होता बल्कि संपूर्ण सितार की आवाज हमें सुनाई देती है। जब हम बोलते हैं तो क्या हमारे शरीर का कोई भाग कंपित होता है? तो तेरह पॉइंट दो है, मनुष्य यानी मानव द्वारा उत्पन्न ध्वनि। कुछ समय तक जोर से बोलिए, यह गाना गाइए अथवा भोर की तरह भौरों की तरह गुंजन कीजिए। चित्र अनुसार बारह तेरह पॉइंट सात अपने हाथों को अपने कंठ पर रखिए। क्या आपको कुछ कंपन का अनुभव होता है? मानव में ध्वनि वायु यंत्र अथवा कंठन द्वारा उत्पन्न होती है। अपनी उंगलियों को कंठ पर रखिए तथा एक कठोर उभार को खोजिए जो निगलते समय चलता हुआ प्रतीत होता है। शरीर का यह भाग वाक् यंत्र कहलाता है। यह श्वसन नली के ऊपर सिरे पर होती है। वाक् यंत्र का कंठ के आर पार दो वाक् तंतु इस प्रकार तनित होते हैं कि उनके बीच में वायु के निकलने के लिए एक संकीर्ण झिरी बनी होती है। तो बच्चों, आप जब गाना गाते या गुंजन करें और जो हमारे इस तरह गले पे आप हाथ रखेंगे तो आपको एक कंपन का अनुभव होता है। वह सिरे से तंत्र या कंठ के आर पार के दो वाक्य तंत्र के प्रकार की तनाव होती है जो हवा के द्वारा हमारे गले में से निकलती है या फिर सीकरण झीरी बन ही होती है, जो चित्र में हमने मानव का वाक यंत्र, इस तरह से वाक यंत्र यानी ये कंठन करने वाला चित्र हमें इसमें बताया गया है। जब फेफड़े वायु को बालपूर्वक छीरे से बाहर निकालता है तो वाकु तंत्र कंपित होता है, इससे ध्वनि उत्पन्न होती है। वाकु तंतुओं से जुड़े मांसपेशियां तंतुओं को तना हुआ या ढील कर सकता है। जब वाकु तंतु तने हुए और पतले होते हैं तो वाकु ध्वनि का प्रकार या उसके गुणता उससे वाकु ध्वनि से भिन्न होती है। जब वाकु तंत्र ढीले और मोटे होते हैं, आइए देखते हैं कि वाकु तंत्र किस प्रकार कार्य करते हैं। अब आपको ये कार्य कैसे करते हैं बच्चों, उनके बारे में बताया जा रहा है। इसमें आपको बताया गया है कि जो जुड़ी होती है वह मांसपेशियों से ये जुड़ा होता है और तनाव, जब हम कुछ गुन गुनाते हैं या गाते हैं तो ये तनाव से ढीला होकर और वाकु तंत्र से पतला होकर इस प्रकार से हमारे मुंह से ध्वनि निकलती है। इसको किस प्रकार यह कार्य करता है इसके बारे में आपको यहाँ समझाया गया जो बारह तेरह पॉइंट छः है। समान सजा साइज की समान साइज की रबड़ के दो पल पट्टियां लीजिए। इसे दोनों में एक दूसरे के ऊपर रख कर कस कर तनिए। अब इनके बीच के दरार में हवा फूकिए। चित्र तेरह पॉइंट नौ ए तथा तनाव ता, तानिता रबड़ की पट्टियों के बीच में हवा फूकी जाती है तो ध्वनि उत्पन्न होती है। एक कागज के टुकड़े जिसमें एक पतली झिरी झिरी बनी हो की सहायता से भी आपका क्रियाकलाप कर सकते हैं। कागज को अपनी उंगलियों के बीच चित्र तेरह पॉइंट नौ बी के भांति पकड़िए। अब झिरी के बीच में हवा फूकिए और ध्वनि सुनिए।
हमारे वाकु तंतु भी ठीक इसी प्रकार ध्वनि उत्पन्न करते हैं। तो आपको क्या करना है बच्चों, दो कागज़ के रबड़ होते हैं, वो दो पत्ती लेनी है उसकी और इस तरह से हमें दोनों हाथों में पकड़कर और बीच में उसके फूकना है। जब आप बीच में फूकोगे तो आपको आवाज़ सुनाई देगी। जिस तरह से बीच में फूकने से आपको आवाज़ या ध्वनि सुनाई देती है, उसी तरह से हमारा ये जो गठन यानी वाकुतंत्र है, वह कार्य करता है। तो ए नंबर तथा बी नंबर में बागु तंतुओं की कार्य विधि। आगे है वस्तु, पुरुष के वाकु तंत्र की लंबाई लगभग 20 सेमी होती है और महिलाओं की लंबाई लगभग 15 सेमी होती है। बच्चों की वाकु तंत्र बहुत छोटे होते हैं। यही कारण है कि पुरुष, महिला तथा बच्चों की बाकी ध्वनियाँ भिन्न भिन्न होती है। तो जी वाकुतंत्र यानी जो आपका ये वाला भाग है बच्चों गले में वो तो आपने देखा होगा कि पुरुष का ये ज़्यादा बाहर निकला होता है महिलाओं का कम होता है और बच्चों की उससे भी अलग होती है, यानी भिन्न होती है। इसीलिए आप देखोगे कि महिला, पुरुष और बच्चों की आवाज़ में भी आपको फ़र्क बताया फ़र्क दिखाई देता है। तेरह पॉइंट तीन है, ध्वनि संचारण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। जब आप कुछ दूर पर खड़े अपनी सहेली को पुकारते हैं तो आपकी सहेली आपकी आवाज़ को सुन पाती है। उसके पास जब आपकी ध्वनि कैसे पहुँचती है? आपने देखा है बच्चों की हम किसी को बुलाते हैं तो वो सुन के हमारे पास आता है। आपने कभी सोचा कि उसके पास हमारी आवाज़ कैसे गई? तो यह आवाज़ कैसे गई उसके बारे में यहाँ पे एक क्रियाकलाप दिया है। क्रियाकलाप तेरह पॉइंट सात। धातु अथवा कांच के एक गिलास लीजिए, सुनिश्चित कीजिए कि ये सूखा हो। इसमें एक सेल फोन रखिए। यदि रखे गए सेल फोन पानी में न रखा जाए, इस अपने किसी मित्र को इस सेल फोन पर किसी दूसरे सेल फोन से टेलीफोन करने के लिए कहिए। घंटी की ध्वनि ध्यानपूर्वक सुनिए। जब ग्लास के किनारे को अपने हाथ से सटाकर पकड़िए, अब अब अपने मुँह को हाथ के बीच में खाली जगह पर सटाकर रखिए, जो चित्र दस पॉइंट सॉरी तेरह पॉइंट दस में करना है। तो बच्चों हमको क्या करना है, एक ग्लास लेना है का है और उसमें एक हमारा मोबाइल डाल देना है। अपने फ्रेंड से कहना है कि उस पर घंटी मतलब फोन करो, तो फिर वो फोन करेगा तो पहले हमें क्या करना है, पहले उसे हाथ उसके हाथ पकड़ के से सटा कर रखना है और फिर उसी हाथ को हमें मुंह की खाली जगह से सटा कर रखने का है। ध्वनि संचारण के लिए माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। तो इस तरह से हमें ये क्रियाकलाप करना है। इसमें क्रियाकलाप में आपको एक कांच के गिलास की जरूरत पड़ती है बच्चों, और कांच की गिलास लेके और उसमें हमें क्या रखना है, मोबाइल फोन, जो इस तरह से आपको चित्र में दिखाया गया है।
आगे है, क्या आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? क्या आ, क्या यह संभव है कि ग्लास में वायु की मात्रा कम होने पर घंटी की प्रबलता कम होने से कोई संबंध है? वास्तव में यदि आप ग्लास में से सारी वायु बाहर खींच पाते हैं तो ध्वनि पूरी तरह सुनाई आ, देना बंद हो जाती है। यही कारण है कि ध्वनि का संचारण यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए माध्यम चाहिए। जब उसके बर्तन में से वायु पूरी तरह निकाल दी जाए तो वह कहा जाता है कि बर्तन निर्वृत है, ध्वनि निवृत्त में संचरित नहीं हो सकती है। क्या ध्वनि द्रव्य से संचरित होती है? आइए ज्ञात करते हैं। तो बच्चों, हाथ से जब उसने छुआ, पकड़ के रखा था तो हमें ध्वनि सुनाई दी, लेकिन वही जब हम मुँह के पास ले जाते हैं तो वो ध्वनि हमें कम सुनाई देती। कहने का मतलब कि एक जगह से दूसरी तरह ध्वनि यानी आवाज़ जाने की क्रिया हवाओं द्वारा होती है। अपने मित्र को फिर से टेलीफोन करने के लिए संकेत दीजिए। ग्लास में से वायु को मुँह द्वारा खींचते हुए घंटी की आवाज़ को सुनिए। क्या ग्लास में से वायु बाहर खींचने पर घंटी की ध्वनि धीमी हो जाती है? ग्लास को अपने मुँह से हटाइए। क्या ध्वनि फिर से प्रबल हो जाती है? यानी जब हमने ग्लास को मुँह से सटा के रखा था तो ध्वनि कैसी आएगी बच्चों? धीरे आएगी। और जब मुँह से हटा दिया तो पुनः वह तेज आने लगी। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर ध्वनि को हवा द्वारा ध्वनि प्रबल होती है। आगे क्रियाकलाप है तेरह पॉइंट आठ। एक प्लास्टिक अथवा स्नान टब लीजिए, इसमें स्वच्छ जल से भरिए। एक हाथ में एक छोटी घंटी लीजिए। ध्वनि उत्पन्न करने के लिए इस घंटी को जल में हिलाइए। ध्वनि ध्यान रखिए कि घंटी बाल्टी या टब की दीवारों को ना छुए। अपने कान को जल की सतह पर रखिए। इस तरह से हमको प्रयोग करना है, एक प्लास्टिक का टब लेना है, उसे पानी से भर देना है, उसके अंदर घंटी डालकर हमें घंटी को बजाना है। ध्वनि जल में संचरित होता है। सावधानी पूर्वक सावधानी पूर्वक चित्र तेरह पॉइंट ग्यारह संपर्क सतर्क रहिए, जल अपने कानों में प्रवेश ना करे। क्या आप घंटी की ध्वनि सुन पाएँगे? क्या इसे पता चल जाता है कि ध्वनि का संचारण द्रव में हो सकता है? मतलब आपको ये घंटी सुनाई देगी और धीरे आवाज़ में सुनाई देगी। अह तो हेल तथा डॉल्फिन जल के अंदर इसी प्रकार संदेश का आदान प्रदान होता है। आइए ज्ञात करते हैं क्या ध्वनि ठोस से भी गमन कर सकती है? यानी हमने द्रव में देख लिया कि ध्वनि हमें सुनाई देती है। ध्वनि का एक मीटर धातु का एक मीटर स्केल या धातु की एक लंबी छड़ी लीजिए। इसके एक सिरे को अपने कान से सटाकर रखिए। अपने मित्र में स्केल से दूसरे सिरे को धीरे से खिरोचिए या खट खटाने के लिए कहिए। तो बच्चों, इस तरह से लकड़ी ले लिया है और कानों पे एक ने लगाया, दूसरे को यहाँ पे आवाज़ करनी है। क्या आप खरोच की ध्वनि सुनाई पड़ते हैं। आप आसपास खड़े हुए मित्रों को पूछिए, क्या वह भी इस ध्वनि को सुन पाएँगे? इस तरह से आपको यहाँ पे खरोचने की आवाज़ भी सुनाई देगी। तो इस तरह से बच्चों, आज हमने पार्ट तेरह में तीन पेज मैंने आपको कंप्लीट करवाया है। पेज नंबर 160, 161 और एक बासठ। इस तरह से आपको तीनों पेज आप वापस से रिपीट करना है। तो आपका घर काम यही है बच्चों की आपको ये पाठ जितना मैंने पढ़ा है उतना रिपीट करना है और इसके प्रश्न उत्तर स्वाध्याय पोथी में और नोट में, यानी पाठ तेरह के प्रश्न उत्तर आपको स्वाध्याय पोथी में और नोट में भी कंप्लीट करना है। जितना मैंने पढ़ाया उतने में से आपको जितना आता उतना लिखना, फिर धीरे धीरे पाठ पूरा होगा तो आपको सारे प्रश्न उत्तर कंप्लीट हो जाएँगे। तो यही आज का आपका घर काम है। धन्यवाद।